हलो एलकम बैक टू माई चालेंग मैं हूँ एस्त के मासूद और आज बताने वाला हूँ कोलिजा डी सिराप के बारे में जो की पेडियाटिक सिराप है बच्चों के लिए पेट दर्द के लिए यूज किया जाते हैं और भी कंडिशन में इस सिराप को यूज किया जाते हैं आगे बाताने वाला हूँ आप इस वीडियो को पूरा देखना पूरा देखोगी तो तब फूल अफ इनफर्मेशन में लगी और आप इस चालेंग में नहीं है तो सास्क्राइब कर देना कोलिजा डी सिराप यूज कैसे करें साइड इपेक्ट क्या है बेनिफिट पूरा बात आने वाला हूँ चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कोलिजा डी सिराप डी डाबलुडी कंपानी ने मेनुफेक्चर करते हैं 30 ml में आता है इसका जो MRP है 57 इसका जो इंग्रेडेंट्स है स्मीथी कॉन 40 mg और डाइसाइक्लोमिन हाइडोक्रोराइड 10 mg किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाएगी आपको कोलिजा डी सिराप बच्चों को पेट दर्द के लिए यूज किया जाते हैं बच्चों को पेट में ग्यास और एसीडिटी की वज़ा से जो दर्द होती है उसमें भी इसको यूज किया जाते हैं दस्त और पॉटी होने की वज़ा से जो पेट दर्द होती है उसमें भी इसको यूज किया जाते हैं ग्यास और एसिडिटी की वज़ा से जो पेट फूलने लग दिये, बच्चे रोने लग दिये, उसमें भी इसको यूज़ किया जाते हैं और बच्चे की पेट में कोई भी इंफेक्शन की वज़ा से जो दर्द होती हैं उसमें भी इसको यूज़ किया जाते हैं बच्चों को पेटदर्द के लिए बहुती वैतरीन सिरफ है और डॉक्टर रिकमेंड करती है ज़्यातर इस सिरफ को इन सब कंडिसनों में इस सिरफ को यूज किया जाते हैं आप जन लेते हैं इसका डोज लेने की सही तरीका डोज लेने से पहले डॉक्टर को सला जो रूल लेना है और अपना बच्चा का जो एज और ओएट है उसको देखते ही डॉक्टर डिसाइट करेगा कितने डोज लेने चाहिए नॉर्मली बच्चों को पांस साल से छे साल बच्चे को फाइव एमेल देती है और अपना बच्चा का ओएट और इस देखते ही डॉक्टर डि क्या है साइड डिवेट ज्यादा तर कुछ दिखाई नहीं देती है जो नर्माली दिखाई देती है भुमिटिंग कोई भी साइड डिवेक देखने को मिलता है तो डॉक्टर को पास साला लीजिए और तब तके लिए शिराप को यूज करना बंद राखिए यह रहा कोलिजार डिशिराप की फूल अप इनफर्मेशन आयो वेडियो अच्छी लगी अच्छी लगी तो एक लाइक एट देना और कोलिजार डिशिराप के बारे कोई भी डाउट और सवाल है तो आप कोमेंट बॉक्स पे पूछ सकती हो कोई किसी भी मेडिशिन के बारे में कोई भी मेडिलाइ